हाय दोस्तों, Sai is here back with another interesting and most important video. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किसी भी Xiaomi, Redmi, Poco devices का bootloader वन क्लिक में कैसे अनलॉक करना है, सिर्फ वन क्लिक में, वो भी विदाउट PC। मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है विदाउट PC के आप Xiaomi, Redmi, Poco device का bootloader कैसे अनलॉक करोगे, लेकिन वो थोड़ा सा लंबा प्रोसेस है, टर्मक्स वगैरह इंस्टॉल करके काफी सारे कमांड्स वगैरह देनी पड़ती है और थोड़ा लंबा प्रोसेस है। लेकिन आज जो वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ सिर्फ ये वन क्लिक में हो जाएगा, कुछ भी आप पे कुछ नहीं करना है, खाली एप्लीकेशन इंस्टॉल करो, दैट्स इट. उससे कमांड देनी है, कुछ लॉगिन करना है आप अकाउंट, एक क्लिक करोगे bootloader unlock धड़ से, ठीक है। लेकिन उससे पहले यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात ये रहेगी कि आपका डिवाइस MIUI पे हो या HyperOS पे हो, दोनों के लिए प्रोसीजर सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है। आपका HyperOS का भी bootloader unlock हो जाएगा, MIUI का भी अनलॉक हो जाएगा। खाली आपको चीजें क्या क्या करनी है ध्यान से सुनो। सबसे पहले अपने अबाउट फोन में जाओगे, वहां पर जो है MIUI होगा तो MIUI, HyperOS होगा तो HyperOS, उस पर six to seven times tap करोगे जब तक वो बोलेगा नहीं your developer option is enabled, you are now a developer करके, ठीक है, डेवलपर हो गए। उसके बाद सेकंड इंपॉर्टेंट चीज, आपको अपना मी अकाउंट लॉगिन करके रखना है। मी अकाउंट लॉगिन करने के बाद फाइंड माई डिवाइस करके एक चीज होती है, उसको ऑन कर लो, या फिर जो भी रिक्वायरमेंट्स है, cloud services, find my device, ये सारी चीजें ऑन करोगे, ठीक है। उसके बाद next step, developer option on हो चुका होगा, एडिशनल सेटिंग्स के अंदर जाके देखोगे तो, और यहाँ पर आपको OEM का टॉगल इनेबल करना है, जैसे कि आप देख सकते हो OEM टॉगल इनेबल करना है और अपनी मी अकाउंट जो है यहाँ पे ऐड करना है। एग्री पे क्लिक करोगे, उसके बाद नीचे लिखा है ना ऐड अकाउंट करके, ऐड अकाउंट पे क्लिक करोगे। MIUI वाले हो तो धड़ से हो जाएगा, लेकिन ऐड करते टाइम आपके फोन का जो सिम कार्ड है उसमें रिचार्ज होना चाहिए, रिचार्ज होना चाहिए, आपका डेटा ऑन होना चाहिए। याद रखो ये चीज, फोन में जो सिम कार्ड है उसमें डेटा होना चाहिए, ऑन का ऑन होना चाहिए, उसके बाद ऐड करना, तब ऐड होगा। HyperOS का थोड़ा सा अलग फंडा हो सकता है, उसका क्या है मैं आगे बताऊंगा। अब ये देखो, जैसे कि मैंने फोन करा है स्विच ऑफ, स्विच ऑफ मतलब रीबूट पे टैप करा, रीबूट पे टैप करने के बाद वॉल्यूम डाउन की बटन प्रेस करके रखा जब तक ये फास्ट बूट का लोगो नहीं आता, ठीक है। क्या करना है, फोन को फास्ट बूट पे, आई मीन रीबूट पे क्लिक करोगे, फोन को रीबूट पे क्लिक करने के बाद वॉल्यूम डाउन बटन प्रेस करके ही रखोगे, छोड़ोगे नहीं जब तक ये फास्ट बूट वाला लोगो नहीं आता। आ गया तो बटन छोड़ दो, डेटा केबल लगा दो चार्जिंग वाला, और जो OTG वाला सेक्शन है वो आपको दूसरे फोन में लगाना है जिसको हम कंप्यूटर फोन यूज करेंगे। तो यहाँ पे देख पा रहे हो ये कंप्यूटर फोन में यूज करने वाला हूँ, ये कोई भी रैंडम सा कोई भी फोन उठा सकते हो, ठीक है। अब इस फोन के अंदर जो है कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स करनी है। मैं एक आपको लिंक दूंगा डिस्क्रिप्शन में, उस लिंक पे जाके आपको ये मी टूल्स करके एक एप्लीकेशन आएगा, इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल करना है। इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। डाउनलोड कैसे करेंगे वो भी बता देता हूँ, कुछ कुछ लोगों को थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है, ठीक है। तो आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे चले जाना है, ठीक है। तो स्क्रॉल डाउन करके नीचे चले जाओगे तो यहाँ पर ये एप्लीकेशन का इंटरफेस कुछ इस तरह से रहेगा। इसको डाउनलोड करना है। डाउनलोड कैसे करते हैं वो दिखा देता हूँ, टेंशन मत लो आप लोग, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको करूंगा स्क्रॉल डाउन, पूरा स्क्रॉल डाउन कर लेंगे नीचे, और यहाँ पर आपको लिखा है रिलीज के नीचे ये, इस पर क्लिक करेंगे लेटेस्ट पे, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। ये असिस्ट करके जो है ये बंद रहेगा, तो इस पर क्लिक करोगे तो ये APK, इसको क्लिक करोगे डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। डाउनलोड कर लेना, मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करा है ये, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉल करना है आपको इस एप्लीकेशन को, ठीक है। मैं अभी इंस्टॉल करके भी दिखा देता हूं आपके सामने। तो ये देखो यहाँ पर इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आ, मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल करा इसलिए अपडेट बोल रहे हैं, तो इंस्टॉल मेरा हो चुका है। ये देखो एप्लीकेशन इस तरह से ओपन करना है। ओपन करने के बाद मी अनलॉक करके यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पर जो है आपको अपनी आईडी लॉगिन करनी पड़ेगी। क्या लॉगिन करनी पड़ेगी? आईडी। मैंने ऑलरेडी लॉगिन कर रखा है, मेरा फोन नंबर पासवर्ड डाल के आपको भी लॉगिन करना है। फिर उसके बाद लॉगिन करने के बाद कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे एक बॉक्स आना चाहिए, ठीक है। अनलॉक पे टैप करोगे तो यहाँ पे जो है आपको कनेक्ट कंटिन्यू पे क्लिक करोगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद ये कुछ इस तरह से बोलेगा कि आपका जो अकाउंट है वो लॉगिन करो, फोन को स्विच ऑफ करके फास्ट बूट में डालो करके ये कुछ कुछ इन्फॉर्मेशन देगा इस तरह का, ठीक है। आपको यहाँ पर जो है जब तब तक यहाँ पे इस डेटा केबल को लगाना है तब जब तक यहाँ पे एक बॉक्स नहीं आता है, पॉपअप आना चाहिए। वो आ नहीं रहा था मेरे एक फोन में, तो मैंने फोन ही चेंज कर दिया भाई। उस फोन में आ नहीं रहा था, ये वाले फोन में काम ही नहीं कर रहा था, दस बार लगा के निकाल के थक गया। अब दूसरा फोन लिया हूं, अब इसके ऊपर काम करेगा क्या देखते हैं। तो ये देखो यहाँ पे मी अनलॉक पे टैप करता हूँ। याद रहे आपका अकाउंट यहाँ पे लॉगिन करके रखना है। ये देखो इस तरह इंटरफेस आएगा, अपना अकाउंट यहाँ पे लॉगिन करोगे। तो चलो मैं लॉगिन कर लेता हूँ। मैंने अकाउंट लॉगिन कर लिया। लॉगिन करने के बाद ये देखो मी इस तरह का रहेगा। अब यहाँ पे मैं इसको कनेक्ट करता हूँ। कनेक्ट करने के बाद देखना एक डब्बा आना चाहिए, यहाँ पे पॉपअप आएगा, उस डब्बे पे क्लिक करोगे, ये देखो, फिर ओके करोगे, इस डब्बे पे क्लिक करेंगे, फिर ओके करेंगे, हो गया, कनेक्ट हो चुका है इसका मीनिंग। अब मी अनलॉक पे क्लिक करूंगा, अब कंटिन्यू पे क्लिक करना है, ठीक है। अब आईडी यहाँ पे वही लॉगिन करनी है जो आपने अपने दूसरे फोन में लॉगिन करा था, जिसका अनलॉक करना है। ये देखो टोकन आया। अभी यहाँ पे जो है कंटिन्यू पे क्लिक करने को बोल रहा है, कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा, आपके दूसरे फोन का पूरा डेटा इरेज होगा जिस फोन का हम अनलॉक कर रहे हैं। वो देखो बंद हुआ फोन, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हो अनलॉक सक्सेसफुली लिखा है। इस तरह से एक क्लिक में bootloader unlock हो जाता है, ठीक है। अब वो फॉर्मेट हो रहा है वो फोन, क्योंकि bootloader उसका अनलॉक हो चुका है, ठीक है। अकाउंट कौन सा लॉगिन करना था, जिसका bootloader unlock करना था, जिसमें हमने जो अकाउंट लॉगिन करा था वही अकाउंट आपके ये कंप्यूटर फोन में लॉगिन करोगे, ठीक है। देखो अनलॉक्ड का सिंबल भी आ चुका है, bootloader अभी जो है अनलॉक हो चुका है, ठीक है। अब देखो जिन जो लोग HyperOS है वो थोड़ा सा कंफ्यूज होंगे, भाई HyperOS का भी सेम प्रोसेस है क्या? बिल्कुल सेम प्रोसेस है, कोई चेंज नहीं। बट HyperOS में क्या होता है कि मी कम्युनिटी ऐप से परमिशन लेना पड़ता है। अब उसका थोड़ा लंबा प्रोसीजर है, परमिशन कैसे लेना है उसके रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी बना रखा है, उसका लिंक मैं पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वो वीडियो पहले फॉलो कर लो और परमिशन ले लो। परमिशन लेने के बाद जो है बाकी प्रोसेस पूरा सेम है जो इसमें मैंने बताया। परमिशन मिल गई, उसके बाद जो है आप अपना अकाउंट, जिस अकाउंट में परमिशन मिली वो अकाउंट लॉगिन कर लोगे अपने आ, उस फोन में जिस फोन का bootloader unlock करना है। और लॉगिन करने के बाद जो भी बताया था मैंने अभी इसके ऊपर ऐड करने के लिए, सेम आप ऐड करोगे अकाउंट, ठीक है। OEM टॉगल इनेबल करोगे डेवलपर ऑप्शन के अंदर, फिर अकाउंट को ऐड कर दोगे, वहां पे जो मी अनलॉक स्टेटस होता है ना वहां पे ऐड कर दोगे। ऐड करने के बाद फोन को फास्टबूट में डालोगे और यहाँ पे भी सेम आईडी लॉगिन करोगे। उसके बाद जो है आप अनलॉक करोगे तो धड़ से अनलॉक हो जाएगा। याद रखें HyperOS का bootloader unlock करते टाइम कुछ इंपॉर्टेंट बातें ये भी ध्यान रखनी है कि आपका सिम होना चाहिए और उस सिम में डेटा होना चाहिए, इंटरनेट होना चाहिए। उसके बाद जो है आप अनलॉक पे, आई मीन ऐड अकाउंट पे करोगे तभी ऐड होगा, वाईफाई पे ऐड नहीं होता है। सिम कार्ड में डाटा होना चाहिए, इंटरनेट, उसको उसको ऑन करके ही आपको ऐड करना है अकाउंट। ये पहली चीज। दूसरी चीज, HyperOS का जो अकाउंट आप लॉगिन करें उसको परमिशन मिलनी चाहिए मी कम्युनिटी ऐप से। अब इसका बहुत लंबा प्रोसीजर, जैसे कि बोला, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में जाके उस वीडियो को देखो, समझो, उसके बाद आप इस वीडियो पे आके विदाउट पीसी के कर सकते हो। ठीक है, कम्युनिटी में परमिशन लेने के लिए भी पीसी की जरूरत नहीं है, सारा काम पूरा विदाउट पीसी हो जाएगा। मैं जो बोल रहा हूं वैसे फॉलो करो स्टेप बाय स्टेप। ठीक है, वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करो। काफी मेहनत लगती है ऐसे वीडियोस बनाने के लिए और काफी कम लोग देखते हैं, अपनी कम्युनिटी बहुत छोटी है और आप लोग हम लोगों को सपोर्ट करोगे तो हम और भी मोटिवेट होकर काम करेंगे और भी आपको अच्छे वीडियोस प्रोवाइड करने की कोशिश करते रहेंगे। ठीक है, तो चलो मिलते हैं अगले वीडियो में। Love you guys, good bye, take care. एक लाइक एक शेयर प्लीज कर देना, सारे टेलीग्राम ग्रुप्स में शेयर कर दो। ठीक है, नीचे हाइप का बटन है उस पर भी दबा दो। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।